नमस्कार आज मैं property खरीदने वाले उभोगताओं को यह बताना चाहता हूँ property खरीदने से पहले 12 दस्तावेजों की जाज कर ले 12 दस्तावेज जो मैं बताना चाहता हूँ वो इस प्रकार है पहला title document property का title document की जाज करना बहुत आवशक होता है title document के अंतर का sale deed, gift deed, convince deed आदी आती है दूसरा document channel document channel document में यह देखा जाता है कि यह property किस channel के माध्यम से उभोगता को प्राप्त हो रही है तीसरा document encryption certificate, चौथा document occupancy certificate, पाचमा position letter की उस पे किस व्यक्ति का कब्जा है कब्जा प्राप करने के लिए उस व्यक्ति को उस consumer को position letter लेना बहुत आवशक होता है छटा mortgage, यह mortgage होता है कि वो संपत्ति किसी परकार की गिर्वी तो नहीं है कहीं पर तो mortgage का प्रमाणपत्र लेना भी बहुत आवशक होता है साथवां tax receipt कि उस property पर किसी परकार का tax तो बकाया नहीं है आठवां utility bill यह देखना बहुत आवशक होता है कि उसका utility bill का पूर्ण रूप से भुक्तार किया गया है यह नहीं वो विशे में जानकारी लेना भी बहुत आवशक होता है नौवां car allotment letter आजकल car parking की समस्या बहुत ज्यादा है पार्किंग की समस्या बहुत विक्राल रूप ले रख्या है जिसकी वज़े से लोगों में जगडे विवाद बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं तो जब कहीं पर भी आप property खरीते हैं तो सबसे पहले यह विवस्ता सुनिश्चित की जाए कि उसमें आपकी parking allotment letter प्रवाइड किया जा रहा है पार्किंग के लिए आपको या नहीं किया जा रहा है पार्किंग allotment letter लेना आपको बहुत आवशक होता है साथ में residence welfare जो associations होती है उनसे भी पर्मार्ट पत्र लेना बहुत आवशक होता है और नगर निगम में mutation दाखिला कारिज भी संपत्ती का property कराना बहुत आवशक होता है जिसका पर्मार्ट पत्र लेना आपके लिए आवशक होता है और conversion certificate जो एक आपका बहुत आवशक दस्तवेच property को खरीदने के लिए माना जाता है वो लेना भी आपको बहुत आवशकता है इस परकार के दस्तवेच लेने से आप अपनी property को सुनिश्चीत कर सकते हैं कि अगर property से संबंदित किसी भी परकार की आपको जानकाई चाहिए तो आप मुझसे संपर कर सकते हैं धन्यवाद जैहिं जै भारत